व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए चॉकलेट केक की रेसिपी लेकर आई हूँ। उम्मीद है कि आपको मेरी ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। चलें आए इनके इंग्रेडिएंट्स की तरफ़ चलते हैं। सबसे पहले हम लेंगे वन कप मैदा, half cup cocoa powder, half cup brown sugar, half cup cocoa powder, half cup sugar और half cup brown sugar, two cup two egg, half cup oil, one tablespoon vanilla essence, one tablespoon baking powder, one by half tablespoon baking soda, one pinch salt, half cup, half से भी कम कप दूध हल्का सा गर्म किया हुआ और वन tablespoon सिरका। दूध के अंदर वन tablespoon सिरके की ऐड करके इसको मिक्स करके एक साइड पर रख देंगे। इसके बाद Cocoa powder, मैदा, सॉल्ट, Baking powder और Baking soda इनको अच्छे तरीके से छान लेंगे ताकि इनके अंदर किसी भी किस्म की गुठली ना रहे। इससे हमारा केक ठीक नहीं बनेगा। अच्छे तरीके से छानने के बाद अब इसमें हमने half cup sugar, half cup brown sugar, हमने अपनी शुगर को पहले से ग्राइंड कर लिया था, ऑयल, टू एग, सिरका ऐड किया हुआ मिल्क अब इसमें ऐड करके बीटर के साथ अपने इस मटेरियल को अच्छे तरीके से बीट कर लेंगे। हम अपने इस मटेरियल को तकरीबन 10 मिनट के लिए बीट करेंगे। अच्छे तरीके से बीट होने के बाद इसमें one tablespoon vanilla essence और थ्री tablespoon hot water डालेंगे।
हॉट वाटर डालने से हमारा केक बहुत सॉफ्ट बनता है। एक पैन में नीचे ऑयल लगाकर उसके ऊपर बटर पेपर लगाकर ऑयल लगा देना है और अपना मटेरियल सांचे में डाल देना है। और अपने सांचे को दो से तीन बार टैप टैप करेंगे, जिससे इसकी अंदर की एयर फिनिश हो जाएगी। और इसके बाद हम अपने पतीले में इसको बेक होने के लिए रख देंगे। हमारा केक 45 मिनट तक रेडी हो जाएगा। इस तरह से हमारा परफेक्ट चॉकलेट केक रेडी है। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी और आप इसको ज़रूर ट्राई करेंगे। Thank you.